Hi, welcome to my channel. इस वीडियो में सॉल्व करेंगे क्वेश्चन नंबर टू। तो ध्यान दीजिएगा, यहाँ पूछा है क्या find the square root of each of the following by prime factorisation. तो यहाँ पर इन सभी का निकालना है स्क्वायर रूट prime factorisation करके। मतलब क्या करना है कि इनको हम इन सभी का प्राइम फैक्टर्स निकालेंगे और देखेंगे कि प्राइम फैक्टर्स का पेयर बन रहा है कि नहीं। यदि पेयर बनेगा तो स्क्वायर रूट उसका एक नेचुरल नंबर में जरूर आएगा। और कैसे निकालेंगे, जितने भी पेयर बनेंगे उनमें से एक नंबर लेकर के मल्टीप्लाई कर लेंगे और that will be the square root. Okay, चलिए सॉल्व करते हैं और आपको दिखाते हैं कैसे करेंगे। तो फर्स्ट ले लेते हैं यहाँ पर four four one, four four one. यहाँ देखिए मेथड ये है, मेरा मेरा जो प्रोसेस यहाँ पर है वो ये है कि हम लोग, जरूरी नहीं है कि हम लोग छोटे नंबर से ही स्टार्ट करें। जैसे मान लीजिए कि कोई नंबर है जो फोर से कटता है तो वह टू से भी कट जाएगा, लेकिन हम लोग क्या करेंगे, उसे फोर से ही डिवाइड करेंगे, क्योंकि फोर से डिवाइड करेंगे तो हमारे टू स्टेप्स जो है कम यूज होगा और जल्दी वो नंबर जो है फैक्टराइज हो जाएगा। ठीक है, तो उससे जल्दी मतलब आंसर आ जाएगा। यदि मान लीजिए कोई नंबर एट से डिवाइड होता है तो वो नंबर टू से भी डिवाइड हो जाएगा, फोर से भी डिवाइड हो जाएगा। तो क्यों हम टू से डिवाइड करेंगे, फोर से डिवाइड करेंगे, हम एक ही बार क्यों ना एट से डिवाइड कर दें, ताकि जो हमारे स्टेप्स हैं वो कम स्टेप्स में ही वो फैक्टराइज हो जाए, है कि नहीं। तो इसको माइंड में रखते हुए हम लोग सॉल्व करेंगे। जैसे मान लीजिए कोई क्वेश्चन, कोई नंबर है जो थ्री से डिवाइड हो जाता है और नाइन से भी, तो हम लोग नाइन से डिवाइड करेंगे, क्योंकि नाइन से डिवाइड करने पर हम दो बार थ्री से डिवाइड करेंगे तब बराबर आएगा, है कि नहीं। तो हम लोग टाइम को रिड्यूस करेंगे यहाँ पर और जल्दी सॉल्व करेंगे, और ऐसे आपको करना चाहिए। चलिए फोर फोर वन, तो यहाँ पर लिख लेते हैं फोर फोर वन। देखिए यहाँ पर यदि आप ऐड करेंगे फोर फोर एट और वन नाइन, नाइन आ रहा है, मतलब कि नाइन से डिवाइड हो जाएगा, तो हम नाइन से डायरेक्ट डिवाइड करेंगे। अब ये थ्री से भी डिवाइड हो जाएगा, ठीक है, तो लेकिन थ्री से नहीं ले जाएंगे, नाइन से ले जाते हैं। और यहाँ पे हो जाएगा नाइन से नाइन फोर जा थर्टी सिक्स, नाइन फोर जा थर्टी सिक्स, कितना बचा thirty six, four four eight और एट बचा, मतलब कि एटी वन हो गया, नाइन नाइन जा एटी वन, फोर्टी नाइन आ गया। अब करेंगे सेवन से, सेवन सेवन जा फोर्टी नाइन, सेवन वन जा सेवन। तो हमारा जो इसके फैक्टर्स आ गए, अब लिख लेंगे। So four four one is equal to, जो इसके प्राइम फैक्टर्स है उसके फॉर्म में लिखिएगा इसको, मीन्स थ्री इंटू थ्री। अब यहाँ पर तो जैसे कर लिए कर लिए, हमें यहाँ पर प्राइम फैक्टर्स के फॉर्म में ही लिखना है, तो नाइन को लिख देंगे थ्री इंटू थ्री इंटू यहाँ पे कर लेंगे सेवन इंटू सेवन, ठीक है। अब यहाँ से हम क्या करेंगे, स्क्वायर रूट निकालेंगे फोर फोर वन का, और ये निकालेंगे स्क्वायर रूट, तो यहाँ पे भी लगाना पड़ेगा स्क्वायर रूट, और ये हो जाएगा three into three multiplied by seven into seven. तो अब यहाँ पर स्क्वायर रूट निकालने का मतलब ये हो गया कि पेयर जिनका बन रहा होगा वह स्क्वायर रूट से बाहर आ जाएगा, मीन्स थ्री एक नंबर थ्री निकलेगा और यहाँ से सेवन भी एक नंबर निकल जाएगा, मीन्स सेवन थ्री जा ट्वेंटी वन, मीन्स ट्वेंटी वन का स्क्वायर है फोर फोर्टी वन, या फिर हम कह सकते हैं कि square root of four hundred forty one is equal to twenty one. तो हम लोग को जो फाइंड करना था वो हो चुका है, twenty one is your answer. Okay, तो अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन सेकेंड। तो वन बाई वन सब काम करेंगे ऐसे।
तो आपको यदि नोट करना होगा तो वीडियो को पॉज करके आप नोट कर लीजिएगा, ठीक है। वन नाइन्टी सिक्स पहले हम करेंगे इसका फैक्टराइजेशन वन नाइन्टी सिक्स। ओके, तो वन नाइन्टी सिक्स को आपको पता है कि फोर्टीन का स्क्वायर है, ठीक है। तो हम यहाँ पर पहले हम टू से ले जाते हैं या फिर ये चला जाएगा फोर से भी, तो पहले हम ले जाएंगे फोर से। फोर फोर जा सिक्सटीन और सिक्सटीन होगा तो फाइव बचेगा, फिर सिक्स हो जाएगा, सॉरी फोर फोर जा सिक्सटीन होगा और थ्री बचेगा, थर्टी सिक्स हो जाएगा, फोर नाइन जा थर्टी सिक्स। अब यहाँ से जाएगा सेवन सेवन जा फोर्टी नाइन, सेवन जा सेवन। सो here मिल गया हमें one ninety six is equal to मिल गया हमें टू इंटू टू। देखिए यहाँ फोर को हम फैक्टराइज करके टू इंटू टू लिखेंगे और इंटू सेवन इंटू सेवन। तो अब ये सारे जो है प्राइम फैक्टर्स आ गए हैं। हमें निकालना है वन नाइन्टी सिक्स का square root, means square root of two multiply by two into seven multiply by seven. यहाँ पेयर बना लीजिए, टू का पेयर सेवन का बन रहा है, मतलब कि यहाँ से हो जाएगा two into seven, means seven two जा फोर्टीन हो जाएगा, means fourteen is the square root of one ninety six. Okay, चलिए अब इसको भी इरेज कर लेते हैं। थर्ड सॉल्व करते हैं। थर्ड आपका है five hundred twenty nine, five hundred twenty nine. अब देखिए फाइव हंड्रेड ट्वेंटी नाइन ऐसा नंबर है जो एक प्राइम नंबर का स्क्वायर है, तो इसमें मतलब टू से थ्री से फोर से फाइव से सिक्स से किसी से नहीं कटेगा, और सेवनटीन से भी नहीं कटेगा, नाइनटीन से भी नहीं कटेगा, थर्टी से भी नहीं कटेगा। और ये आप चेक करते जाएंगे ऊपर की तरफ तो आपको पता चलेगा कि ये ट्वेंटी थ्री से कटेगा, और ये एक्चुअली ट्वेंटी थ्री का स्क्वायर ही है, मतलब कि ट्वेंटी थ्री से डिवाइड करेंगे तो ट्वेंटी थ्री ही आएगा और ट्वेंटी थ्री से कटेगा फिर यहाँ पे वन आएगा। मीन्स यहाँ पे हम लिख सकते हैं so five hundred twenty nine is equal to twenty three multiplied by twenty three, means square root of square root of sorry five four लिख रहा मैं, five hundred twenty nine is equal to square root of twenty three multiplied by twenty three. तो यहाँ पेयर बनेगा एक ही, यहाँ निकलेगा आपको two three, means twenty three is the square root of five hundred twenty nine. Great. तो आपको कुछ क्वेश्चंस में थोड़ा सा दिक्कत हो सकता है यदि आप थर्टी तक स्क्वायर नहीं याद किए हैं तो। चलिए करते हैं one seven six four, one seven six four. यहाँ चेक कर लीजिए कि ये एट से कटेगा कि नहीं कटेगा, क्योंकि यहाँ फोर है तो टू से कटेगा डेफिनेटली, और फोर से भी कट जाएगा क्योंकि यहाँ पर देखिए सिक्सटी फोर, सिक्सटी फोर जो है वो फोर से कट जाएगा क्योंकि फोर वन जा फोर और फोर एट जा सॉरी फोर सिक्स जा ट्वेंटी फोर होता है, तो मतलब सिक्सटी फोर भी कट जाएगा। तो हम चेक करेंगे कि क्या सेवन सिक्सटी फोर भी कट जाएगा क्या एट से, तो let up let us check. तो आ, एट नाइन जा एट नाइन जा होता है seventy two, seventy two forty four हो जाएगा, नहीं कट पाएगा, ठीक है। तो हम यहाँ किससे ले जाएंगे, फोर से ले जाएंगे मिनिमम, ये जो है फोर से चला जाएगा। तो फोर फोर जा हो जाएगा सिक्सटीन, वन बचा सिक्सटीन हो गया, फोर फोर जा सिक्सटीन और फोर वन जा फोर। अब आ गया फोर फोर वन, ये आपको बताया कि ये नाइन से कट जाएगा और थ्री से भी कट जाएगा, लेकिन हम ले जाएंगे इसको नाइन से, क्योंकि ऐड करने पर नाइन आएगा तो नाइन से कट जाएगा। ओके, तो नाइन फोर जा थर्टी सिक्स, एट बचा eighty one and nine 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 जा एट्टी वन, ग्रेट। और यहाँ सेवन सेवन जा और फिर सेवन वन जा, तो सो, हमें मिल जाएगा one thousand seven hundred sixty four is equal to, तो हम यहाँ डायरेक्टली ऐसे लिख सकते हैं, so square root of this much is equal to square root of, ठीक है, दोबारा लिखने की जरूरत नहीं है, इसको एक ही बार में कर लीजिए। Square root of one seven six four is equal to square root of, यहाँ फैक्टराइज करके लिख लीजिए टू इंटू टू, देखिए फोर को लिखेंगे टू इंटू टू और नाइन को लिखेंगे थ्री इंटू थ्री, उसके बाद जो है इसके बाद आएगा सेवन इंटू सेवन, तो ये हो जाएगा सेवन इंटू सेवन। अब इससे रूट से बाहर निकलेगा तो आपका पेयर में एक नंबर निकलेगा यहाँ से और यहाँ से और यहाँ से, मीन्स हो जाएगा two into three into seven, means हो जाएगा थ्री टू जा सिक्स एंड सिक्स सेवन जा फोर्टी टू। तो forty two is the square root of one thousand seven hundred sixty four. This is your answer. Okay, तो अब चलते हैं नेक्स्ट, हमारे पास है one one five six, fourth one, sorry fifth one, okay fifth one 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 five six, one one five six. अब यहाँ पर चेक करते हैं कि किससे कटेगा, तो हम चेक कर लेते हैं कि वन फाइव सिक्स जो है एट से कटेगा कि नहीं कटेगा। तो एट वन जा एट, सेवन सिक्स सेवेंटी सिक्स नहीं कट पाएगा, तो कोई बात नहीं है। हम चेक करेंगे फोर से कटेगा नहीं, तो फोर से कट जाएगा बिल्कुल फाइव सिक्स, क्योंकि फोर वन जा फोर और वन बचेगा सिक्सटीन हो जाएगा और फोर फोर जा सिक्सटीन हो जाएगा, मीन्स ये फोर से कटेगा। देखिए आपको जो है डिविजिबिलिटी कंडीशन से आपको पूरी तरह से अच्छे से आना चाहिए। आपको ये चेक करने के लिए कि फोर से कटेगा कि नहीं कटेगा, या फिर एट से कटेगा कि नहीं कटेगा, या किसी भी नंबर से आपको चेक करना है कि कटेगा नहीं कटेगा, तो आपको डिविजिबिलिटी कंडीशंस पता होना चाहिए। तो यहाँ पे मैं वही चेक कर रहा हूँ, ठीक है। यदि शुरू के दो डिजिट से मिलने वाला नंबर यदि आ, कट जाता है फोर से, इसका मतलब कि पूरा नंबर भी कट जाएगा फोर से, ठीक है। और यदि थ्री डिजिट लास्ट के थ्री डिजिट्स यदि बनने वाले जो नंबर है वह यदि एट से कैंसिल आउट हो जाता है तो इसका मतलब कि पूरा नंबर भी कैंसिल आउट हो जाएगा, इसलिए मैं चेक कर रहा हूँ, ठीक है। जब यहाँ पर इवन नंबर रहेगा तभी आप चेक करेंगे, और इवन नंबर रहेगा तो वो तो टू से डिवाइड होगा ही होगा, ये तो सिंपल आप जानते ही हैं। खैर अब इसको हम करेंगे फोर से भी, फोर से हो जाएगा, तो फोर टू ज़ा एट, बचा आपका two three three thirty thirty five हो गया, फोर एट जा thirty two, thirty two and three बचा थर्टी सिक्स हो गया, फोर नाइन जा थर्टी सिक्स। अब यहाँ पर देखिए जो नंबर आया है टू एटी नाइन, यह आपका एक प्राइम नंबर का स्क्वायर है और ये आपका है सेवनटीन का स्क्वायर।
तो सेवनटीन सेवनटीन जो होता है टू एटी नाइन। तो आपको मैं बता रहा हूं कि आप यदि थर्टी तक स्क्वायर से नहीं याद किए रहेंगे तो थोड़ा दिक्कत हो जाएगा, क्योंकि ऐसे डायरेक्टली क्वेश्चन आ जाएगा तो दिक्कत होगी। अब देखिए सेवनटीन से डिवाइड करेंगे वन आ जाएगा। अब यहाँ पे सो लिख सकते हैं कि square root of one one five six means one thousand one hundred fifty six is equal to square root of two into two, यहाँ पे फोर को लिखेंगे two into two into seventeen into seventeen. अब यहाँ पे एक पेयर बना लेंगे, पेयर पेयर, और पेयर का एक नंबर निकाल लेंगे, टू इंटू ये हो जाएगा सेवनटीन, मिलेगा सेवनटीन टू जा thirty four. Thirty four is the square root of one thousand one hundred fifty six. Okay, now the next question, four zero nine six, four zero nine six. अब यहाँ पर देखिए, यहाँ पर थ्री डिजिट से बनने वाला नंबर जो है एट से कैंसिल आउट हो जाएगा, क्योंकि आप यदि एट से डिवाइड करेंगे तो एट जीरो जा जीरो सॉरी ये नाइन में पहले ले जाना पड़ेगा, और एट वन जा एट और वन बचेगा सिक्सटीन हो जाएगा, और एट टू जा सिक्सटीन। ठीक है, इसका मतलब कि थ्री डिजिट से बनने वाला नंबर यदि कैंसिल आउट हो जा रहा है एट से, तो इसका मतलब पूरा नंबर भी एट से कैंसिल आउट हो जाएगा। तो एट से डायरेक्टली ले जाते हैं यहाँ पर, तो हो जाएगा एट फाइव जा फोर्टी, राइट। अब नाइन में जाएंगे तो एट वन जा एट, वन बचा सिक्सटीन और एट टू जा सिक्सटीन, डेफिनेटली कट गया। अब यहाँ पर भी फाइव वन ट्वेल्व भी एट से कैंसिल आउट हो जाएगा, तो एट से ले जाइए फाइव एट फाइव जा फोर्टी हो गया, एट सिक्स जा फोर्टी एट, एट सिक्स जा फोर्टी एट, फोर्टी एट हुआ, कितना बचा टू थ्री थर्टी टू बचा हो गया, एट फोर जा थर्टी टू। अब यहाँ सिक्सटी फोर है तो सिक्सटी फोर पता ही है कि एट से कैंसिल आउट हो जाएगा, एट एट जा सिक्सटी फोर। अब यहाँ पे हो जाएगा एट वन जा। अब यहाँ पर हम जान गए, so square root of four zero nine six is equal to square root of, अब यहाँ पे वैल्यूज रख लेंगे, देखिए फैक्टराइज करके, ठीक है, तो हो जाएगा two into two into two, एक एट को जो है थ्री टाइम्स पे करना पड़ेगा, इंटू यहाँ पर थ्री एट और बचे हैं तो two into two into two ये दूसरे एट के लिए, और two into two into two ये तीसरे एट के लिए, into two into two into two ये चौथे एट के लिए। अब ये हो चुका है। अब हम क्या करेंगे, पेयर बना करके निकालेंगे, तो यहाँ पे एक पेयर बनेगा, यहाँ बनेगा, यहाँ बनेगा, ये और ये और ये, तो हो जाएगा टू, यहाँ पर टू इंटू ये वाला हो गया ना पेयर, और इस पेयर से एक निकालेंगे टू, इस पेयर से मिल जाएगा, फिर इस पेयर से मिलेगा, फिर यहाँ इस पेयर से मिलेगा, ठीक है। अब यहाँ मल्टीप्लाई कर लेंगे, ठीक है, टू टू जा फोर, फोर टू जा एट एंड एट टू जा सिक्सटीन, सिक्सटीन टू जा थर्टी टू, थर्टी टू टू जा sixty four, means this is the square of sixty four. Okay, इसका मतलब कि फोर थाउजेंड नाइन्टी सिक्स का स्क्वायर रूट जो होगा वो होगा सिक्सटी फोर। ग्रेट। अब चलते हैं नेक्स्ट वाले पे, हमारा नेक्स्ट है seven zero five six. So seven zero five six. अब ये नंबर जो है एट से कैंसिल आउट हो जाएगा, डेफिनेटली दिख रहा है बिल्कुल आपको, क्योंकि यहाँ से जीरो से बनने वाला नंबर मतलब फिफ्टी सिक्स जो बन फिफ्टी सिक्स जो है एट से कैंसिल आउट होता है, क्योंकि इसके टेबल में आता है एट के, एट सेवन से क्या होता है फिफ्टी सिक्स होता है, तो एट से कैंसिल आउट हो जाएगा। तो एट एट जा सिक्सटी फोर हो जाएगा, सिक्सटी फोर सिक्स बचा तो सिक्सटी फाइव हो जाएगा, एट एट जा सिक्सटी फोर और वन बचा सिक्सटीन हो गया, और एट टू जा सिक्सटीन हो जाएगा, राइट। अब ये नंबर जो है देखिए टू से कट जाएगा ये डेफिनेटली, क्योंकि यूनिट स्पेस क्या है टू है, लेकिन एटी टू जो है फोर से नहीं कटेगा क्योंकि नहीं कट पाएगा, तो इसलिए फोर से नहीं जा पाएगा, इसका मतलब कि एट से भी नहीं जाएगा, तो इसलिए हम यहाँ से केवल टू से ले जाएंगे, ठीक है। टू फोर जा एट, टू फोर जा एट एंड टू वन जा टू। अब देखिए ये फोर हंड्रेड फोर्टी वन जो है पता ये किससे जाएगा, नाइन से जाएगा, तो नाइन फोर जा thirty six and eight one हो गया एट्टी वन हो गया, और नाइन नाइन जा एट्टी वन। अब यहाँ पर सेवन से पता ही है, सेवन सेवन जा फोर्टी नाइन एंड सेवन जा सेवन। ओके, सो यहाँ लिख सकते हैं कि square root of seven zero five six is equal to square root of eight को लिखेंगे two into two into two into ये वाला टू आपका है इंटू और नाइन को फैक्टराइज कर लेंगे और ये मिलेगा three into three into और सेवन इंटू सेवन। तो हमने यहाँ पे प्राइम फैक्टर्स के रूप में लिख लिया है सेवन थाउजेंड फिफ्टी सिक्स को, और यहाँ पे पेयर बनाएंगे अब, तो ये पेयर बन गया, यहाँ पेयर बना दो दो का और तीन तीन का पेयर बन गया, थ्री थ्री का, और यहाँ पे सेवन सेवन का बन गया। मतलब इन सबसे एक एक निकालेंगे यहाँ पर टू इंटू टू इंटू ये हो गया थ्री इंटू ये सेवन, मल्टीप्लाई कर लीजिए, टू टू जा फोर, फोर जा ट्वेल्व और ट्वेल्व सेवन जा एट्टी फोर, मतलब कि eighty four is the square root of seven thousand fifty six. Okay, this is your answer. Okay, अब लास्ट फिफ्थ एट हो गया, यहाँ पर एट करते हैं। एट आपका है एट टू एट वन। अब ये जो नंबर है वह देखिए ऐड करते हैं पहले नंबर्स को, डिजिट्स को, क्या मिलेगा एट और टू, एट और टू हो जाएगा टेन, टेन और एट वन नाइन, नाइनटीन हो जाएगा। नाइनटीन नाइनटीन जो है थ्री से नहीं कटता ना ही नाइन से कटता है, इसका मतलब कि ये थ्री नाइन से नहीं कटेगा और ये ऑड नंबर है तो अभी पता नहीं चल पाएगा किससे कटेगा, लेकिन सेवन से कट जाना चाहिए, ठीक है। तो हम चेक नहीं करने वाले कि सेवन से कटेगा नहीं, आप डायरेक्टली जो है सेवन से डिवाइड करिए, बिल्कुल कट जाएगा ये। सेवन वन जा सेवन, वन बचा हो गया ट्वेल्व, सेवन सेवन वन जा सेवन, कितना बचा अब बच गया फाइव, फिफ्टी एट हो गया, सेवन सेवन जा फोर्टी नाइन, सेवन एट जा fifty six, fifty six two बचा ट्वेंटी वन हो गया, सेवन थ्री जा ट्वेंटी वन। तो एक बार यदि सेवन से कट गया है नंबर तो सेवन से दोबारा भी कटेगा, क्योंकि तभी तो बनेगा पेयर ना। आपको स्क्वायर रूट निकालने के लिए बोलेगा तो समझिए कि सेवन से दोबारा कटेगा क्योंकि पेयर बनेगा। तो सेवन वन जा सेवन, बचा आपका फोर, फोर्टी एट हो गया। सेवन सेवन जा फोर्टी नाइन होता है तो सेवन सिक्स जा फोर्टी फोर्टी टू ले जाएंगे और सिक्सटी थ्री हो जाएगा, सेवन नाइन जा सिक्सटी थ्री। अब यहाँ पे वन सिक्सटी नाइन जो है ना टू से कटेगा ना थ्री से कटेगा ना किसी नंबर से नहीं कटेगा, बल्कि थर्टीन से कटेगा क्योंकि ये थर्टीन का स्क्वायर है। तो थर्टीन थर्टीन का क्या होता है वन सिक्सटी नाइन होता है और थर्टीन से फिर से ले जाएंगे तो वन आएगा। Means so square root of मिल जाएगा हमें eight two eight one is equal to square root of, यहाँ पे सेवन इंटू सेवन लिखेंगे इंटू थर्टीन इंटू थर्टीन। यहाँ पेयर बनाएंगे, यहाँ सेवन का बनेगा थर्टीन का बनेगा, मतलब कि निकलेगा सेवन इंटू थर्टीन, मीन्स हो जाएगा थर्टीन सेवन जा नाइन्टी वन। तो ninety one is the square root of eight thousand two hundred eighty one. Okay, तो हमने ये क्वेश्चन सॉल्व कर लिया है। Okay, now the next question, ninth one. यहाँ पर है eleven thousand six hundred sixty four. अब देखिए एट में आपका सिक्सटी फोर है तो ये फोर से कटेगा बिल्कुल डेफिनेटली, क्योंकि फोर वन जा फोर, टू ट्वेंटी फोर हो जाएगा और फोर एट जा फोर फोर थ्री जा सॉरी फोर सिक्स जा होता है ट्वेंटी फोर। ओके ग्रेट, मतलब फोर से कैंसिल आउट हो जाएगा ये। अब यहाँ पर देखते हैं कि एट से कैंसिल आउट होगा कि नहीं, मतलब ये तीन डिजिट जो बनने वाला नंबर है वो एट से कटेगा कि नहीं। तो एट एट जा सिक्सटी फोर होता है, एट एट जा सिक्सटी फोर होता है, मीन्स टू बचेगा और ट्वेंटी फोर हो जाएगा, मीन्स एट थ्री जा ट्वेंटी फोर, मीन्स कट जाएगा बिल्कुल। तो ये नंबर जो है एट से पूरा कटेगा, तो एट से ले आते हैं पहले, तो ये हो जाएगा एट वन जा एट, कितना बचेगा थ्री बचेगा, थर्टी सिक्स हो जाएगा और एट फोर जा thirty two, thirty two and बचेगा आपका थर्टी टू, फोर बचेगा फोर्टी सिक्स हो जाएगा, फोर्टी सिक्स होगा तो एट फाइव जा फोर्टी, एट फाइव जा फोर्टी हो गया, बचा आपका सिक्स, सिक्सटी फोर हो जाएगा, एट एट जा सिक्सटी फोर। ग्रेट। अब यहाँ देखिए ये किससे कटेगा नंबर, तो ये तो अब फोर से फोर वन जा फोर और फोर से भी नहीं कटेगा बिल्कुल, क्योंकि ये ये जो नंबर फिफ्टी एट है वो फोर से नहीं कटने वाला। तो आप इसे एट से कट जाएगा, मतलब कि एट कट जाएगा टू से, मतलब कि टू से जाएगा ये, टू सेवन जा फोर्टीन एंड टू टू जा फोर एंड वन बचेगा एटीन हो जाएगा, टू नाइन जा एटीन। अब ये सेवन ट्वेंटी नाइन जो है ये नाइन से ही कटेगा, क्योंकि इनको ऐड करने पर क्या मिल रहा है सेवन टू नाइन हो गया, नाइन नाइन एटीन हो गया, एटीन जो है नाइन से कट जाता है, इसलिए क्या होगा नाइन से डायरेक्टली कटाएंगे हम। थ्री से भी कट जाएगा लेकिन थ्री से नहीं ले जाएंगे क्योंकि दोबारा दो बार करने की जरूरत नहीं है, नाइन से डायरेक्ट करिए तो नाइन एट जा सेवेंटी टू हो गया, नाइन वन जा नाइन। अब यहाँ से नाइन से फिर से जाएगा, नाइन नाइन जा एट्टी वन एंड नाइन one जा नाइन। अब यहाँ पर हम लिख लेंगे so square root of eleven thousand six hundred sixty four is equal to square root of, यहाँ सबको फैक्टराइज करके लिख लेंगे प्राइम फैक्टर्स। ओके, तो two into two into two eight हो जाएगा और आपका एक और टू है यहाँ पर नीचे, उसके बाद into nine nine three times आया है, means three into three into Three into three into और थ्री इंटू थ्री। यहाँ पर देखिए ए पेयर बना यहाँ है और ये बना ये बना ये बना ये बना, means two into two into ये थ्री हो जाएगा इंटू थ्री हो जाएगा और इसका पेयर इंटू थ्री हो जाएगा। मल्टीप्लाई कर लीजिए, टू टू जा फोर, फोर थ्री जा ट्वेल्व एंड ट्वेल्व नाइन जा वन हंड्रेड एट होता है, one hundred eight, right. Means one hundred eight is the square root of eleven thousand six hundred sixty four. Great, तो हमने ये नाइन्थ का भी सॉल्व कर लिया। अब चलते हैं tenth, tenth one. Okay, question number ten, sorry ten है आपका ये four seven zero eight nine. ये जो नंबर है आप चेक करेंगे तो मिलेगा आपको four seven eleven and eight nineteen, nineteen and nine, nineteen and nine twenty eight नहीं कट पाएगा बिल्कुल, थ्री से या ना ही नाइन से कटेगा, मतलब कि ये एक्चुअली हम सेवन से कटा सकते हैं यहाँ पर। तो सेवन, ओके सेवन सेवन जा फोर्टी नाइन होता है, लेकिन नहीं जा पाएगा, तो सेवन सिक्स जा फोर्टी टू, फोर्टी टू five बचा फिफ्टी हो गया, सेवन सेवन जा फोर्टी नाइन, वन बचा एटीन हो गया, सेवन टू जा फोर्टीन, सेवन टू जा फोर्टीन और फोर बचा फोर्टी नाइन हो गया, सेवन सेवन जा फोर्टीन। तो एक बार सेवन से कट गया तो ये सेवन से कट जाएगा फिर से, सेवन नाइन जा सिक्सटी थ्री, फोर बचेगा और फोर्टी टू हो जाएगा, सेवन सिक्स जा फोर्टी टू और सेवन जा सेवन। अब देखिए नाइन हंड्रेड सिक्सटी वन जो है आपको ये पता होना चाहिए कि थर्टी वन का स्क्वायर है, ठीक है। और ये जो है ना आप थर्टी वन कैसे फाइंड करेंगे, बिल्कुल आप तो चेक करने लगेंगे टू से लेकर के और थर्टी तक <laughs> नहीं मिलेगा कोई भी नंबर जिससे कि डिवाइड हो सके, तो आपको इसलिए याद होना चाहिए, ठीक है, याद होना चाहिए कुछ प्राइम नंबर्स का मतलब परफेक्ट स्क्वायर, ठीक है। तो यहाँ से आप निकाल सकते हैं, so square root of four seven zero eight nine equal to square root of यहाँ हो जाएगा seven into seven into thirty one into thirty one, ठीक है। अब यहाँ मल्टीप्लाई, यहाँ देखिए सेवन का पेयर बन रहा है सेवन इंटू और ये थर्टी वन का पेयर बनेगा, थर्टी वन निकल जाएगा एक, यहाँ हो जाएगा सेवन का सेवन और सेवन थ्री twenty one, means two hundred seventeen is the square root of forty seven thousand eighty nine. So हमारा ये हो गया टेन। अब चलते हैं नेक्स्ट, यहाँ पर सॉरी इलेवन एक्स आई, ये आपका है two four three three six. तो ये आपको पता है कि फोर से कट जाएगा बिल्कुल, अच्छा ये एट से भी कट जाएगा क्योंकि thirty three hundred thirty six जो है एट से कैंसिल आउट हो जाएगा, क्योंकि एट फोर जा थर्टी टू होता है एंड वन सिक्सटीन बचेगा, एट टू जा सिक्सटीन, बिल्कुल एट से कट जाएगा। तो एट से कटाते हैं यहाँ पर, एट थ्री जा ट्वेंटी फोर, ठीक है। अब नहीं जा पाएगा थ्री में तो जीरो बढ़ाना पड़ेगा। अब थर्टी थ्री में ले जाएंगे तो जाएगा एट फोर जा थर्टी टू, वन बचेगा सिक्सटीन और एट टू जा सिक्सटीन। अभी जो है एट से नहीं जा पाएगा तो यहाँ पर टू से ले जाना पड़ेगा बस, और फोर से नहीं जा पाएगा तो टू वन जा टू, टेन हो गया, टू फाइव जा टेन एंड टू टू जा फोर, टू वन जा टू। अब यहाँ पर देखिए one five five one six six seven eight nine, ये नाइन से कट जाएगा बिल्कुल ही, तो नाइन वन जा नाइन, सिक्स सिक्सटी टू हो गया एंड नाइन सिक्स जा fifty four, fifty four and six and two eight हो गया, एटी वन, नाइन नाइन जा एटी वन। देखिए वन हंड्रेड सिक्सटी नाइन अब यहाँ पे कटेगा थर्टीन से, थर्टीन थर्टीन जा होता है वन सिक्सटी नाइन और ये हो जाएगा थर्टीन में थर्टीन। सो आपको मिल जाएगा under root of twenty four thousand three hundred thirty six equal to square root of, देखिए एट का लिख लेंगे two into two into two और यहाँ पे हो जाएगा टू इंटू नाइन का लिख लेंगे यहाँ पर थ्री इंटू थ्री, सारे प्राइम फैक्टर्स होंगे यहाँ पे, और इंटू हो जाएगा थर्टीन इंटू थर्टीन। अब यहाँ पर पेयर बाहर निकालेंगे, देखिए ये पेयर बना, ये बना, ये बना, यहाँ बना, तो ये हो जाएगा टू इंटू टू इंटू ये हो जाएगा थ्री इंटू थर्टीन, क्या मिलेगा टू थ्री जा सिक्स, सिक्स थ्री जा फोर थ्री जा सॉरी फोर थ्री जा ट्वेल्व, ट्वेल्व थर्टीन जा क्या होगा वन हंड्रेड फिफ्टी सिक्स होगा। तो वन फिफ्टी सिक्स जो आया ये this is the square of square root of twenty four thousand three hundred thirty six. Okay, अब सॉल्व करते हैं ये क्वेश्चन नंबर ट्वेल्थ वन। तो ये आपका है sorry one nine one lakh ninety thousand nine hundred sixty nine. अब यहाँ ध्यान दीजिएगा, इसको चेक इसको करेंगे जब फैक्टराइज तो ये किसी नंबर से नहीं कटेगा, ये थोड़ा सा स्पेशल टाइप का नंबर है। और ये जो नंबर है आप चेक करेंगे यदि वन से लेकर थर्टी तक तो आपको पता चलेगा कि इसमें ये केवल जो है कटेगा नाइनटीन से और ट्वेंटी थ्री से, और नाइनटीन और ट्वेंटी थ्री क्या है, प्राइम नंबर्स हैं, तो इसीलिए थोड़ा सा ये डिफिकल्ट हो जाता है, थोड़ा सा डिफिकल्ट जरूर हो जाता है। तो आपको यदि थर्टी तक स्क्वायर्स पता है तब आप कर सकते हैं। पहली बार हम नाइनटीन से ही ले जाएंगे इसको, नाइनटीन वन नाइनटीन, ठीक है, तो ये कट गया। अब जीरो मिल जाएंगे तो नहीं जा पाएगा, तो जीरो नाइन मिल जाएंगे, और जीरो नाइन मिल जाएंगे तो जीरो बढ़ाना पड़ेगा आपको, तो यहाँ पे फिर भी नहीं जा पाएगा तो आपको जीरो नाइन सिक्स में ले जाना पड़ेगा, मतलब कि तीन नंबर में ले जाना पड़ेगा जीरो नाइन सिक्स में, तो फिर से एक जीरो बढ़ाना पड़ेगा। फिर नाइनटीन फाइव जाए कितना होता है, नाइन्टी फाइव होता है, और वन बचेगा नाइनटीन हो जाएगा, नाइनटीन बचा नाइनटीन। एक बार नाइनटीन से चला गया तो आपको नाइनटीन से दोबारा चला जाएगा, नाइनटीन से ले जाएंगे हंड्रेड में तो कितना बजाएगा, नाइनटीन फाइव जा नाइन्टी फाइव, तो फाइव बचेगा, फाइव से फिफ्टी फाइव हो जाएगा, और नाइनटीन थ्री जा नाइनटीन टू जा थर्टी एट एंड टू बचा। देखिए यहाँ पर क्या बचा था, फिफ्टी फाइव बचा था, तो यहाँ बचेगा आपका सेवनटीन बचेगा, वन हंड्रेड सेवनटीन आएगा। तो नाइनटीन नाइन जा वन हंड्रेड सेवनटीन होता है, ठीक है, तो ये इतना आ गया। और फाइव हंड्रेड ट्वेंटी नाइन जो है ट्वेंटी थ्री से ही कटेगा केवल और केवल, तो ट्वेंटी थ्री से ले जाएंगे और फिर यहाँ पे ट्वेंटी थ्री से कटेगा तो वन बार में जाएगा, ठीक है। तो मतलब हमारा जो ये आ गया number, so square root of मिलेगा one lakh ninety thousand nine hundred sixty nine is equal to square root of, देखिए नाइनटीन इंटू नाइनटीन इंटू ये हो जाएगा twenty three into twenty three, pair बनाइए, यहाँ पे नाइनटीन मिलेगा एक और यहाँ मिलेगा ट्वेंटी थ्री, मल्टीप्लाई कर लीजिए, नाइनटीन थ्री जा fifty seven, five carry over, nineteen two जा thirty eight, thirty eight and five, thirty eight and five thirty forty three, तो four hundred thirty seven is the square root of this number. Okay, चलिए नेक्स्ट करते हैं। आपका नेक्स्ट नंबर है थर्टीन और ये आपका five five lakh eighty six thousand seven hundred fifty six, ये भी बड़ा नंबर है। देखिए यहाँ पर चल रहा होगा पता कि ये फोर से कैंसिल आउट हो जाएगा क्योंकि फाइव सिक्स जो है यहाँ पर लास्ट में है और जो इन दोनों डिजिट से बनने वाला जो नंबर है फिफ्टी सिक्स वो फोर से कैंसिल आउट हो जाएगा, इसलिए ये नंबर जो है पूरा फोर से कट जाएगा। फोर वन जा फोर यहाँ पे हो जाएगा और कितना बचेगा एक एटीन हो जाएगा, फोर फोर जा सिक्सटीन और टू बचेगा ट्वेंटी सिक्स हो जाएगा, फोर सिक्स जा ट्वेंटी फोर एंड टू बचेगा ट्वेंटी सेवन हो जाएगा, फोर सिक्स जा ट्वेंटी फोर ही होगा, फोर सिक्स जा ट्वेंटी फोर होगा और twenty four twenty four twenty three बचेगा थर्टी फाइव हो जाएगा एंड फोर एट जा थर्टी टू, थ्री बचेगा थर्टी सिक्स हो जाएगा, फोर नाइन थर्टी सिक्स, मतलब इतना आ गया, ठीक है। ये आ गया one lakh forty six thousand six hundred eighty nine. अब ये जो नंबर है, ठीक है, ये महा मतलब कह सकते हैं कठिन है, ठीक है। क्यों? क्योंकि यहाँ पर ये नंबर को आप चेक करते रह जाएंगे। मैंने इतना चेक किया, मैं मतलब थक गया, मतलब हंड्रेड तक चला गया सारे प्राइम नंबर्स को डिवाइड करते करते, नहीं हो पा रहा था। तो मुझे एक्चुअली लास्ट में गूगल करना पड़ा और जब मैंने गूगल किया तो ये पता चला कि ये जो नंबर है इसका कोई और फैक्टर नहीं है, केवल एक ही फैक्टर है और वो प्राइम नंबर है और वो है आपका थ्री एटी थ्री।
बाप रे, मतलब मैं सोचा कि अब ये सब क्वेश्चन क्यों पूछेगा इसमें, मतलब R D Sharma क्या कर रहा है, मतलब ये ऐसे क्वेश्चन बनाने का होगा तो बहुत सारे क्वेश्चन बन सकते हैं। तो ये बहुत सबसे टफेस्ट क्वेश्चन है ये, ठीक है। तो थ्री एटी थ्री से डिवाइड करेंगे तो मिलेगा आपको three hundred three eighty three ही मिलेगा, थ्री एटी थ्री ही मिलेगा। क्यों ऐसा है, मतलब देखिए थ्री एटी थ्री में यदि हम मल्टीप्लाई करेंगे थ्री एटी थ्री का तो इतना ही आएगा। देखिए आप चेक कर सकते हैं यहाँ पर थ्री थ्री जा नाइन, फिर यहाँ पे देखिए नाइन आ गया, यहाँ पे नाइन। अब देखिए लास्ट इसमें एट आएगा तो eight three twenty four, eight three twenty four, twenty four twenty four कितना हो गया फोर्टी एट, फोर्टी एट का एट हो गया। मतलब कि फाइनली आप मल्टीप्लाई कर देख लीजिएगा, चेक कर लीजिएगा, बिल्कुल ही आपका यही नंबर आएगा। तो हम यहाँ मल्टीप्लाई नहीं करेंगे क्योंकि आप कर सकते हैं खुद। ओके, मतलब कि अब लास्ट में अब यहाँ पे चले जाएंगे तो मिलेगा आपको three eighty three one बार में। सबसे कठिन क्वेश्चन। तो अब इसको जो है हम लिख लेंगे five eight six seven five six का स्क्वायर रूट आपका हो जाएगा square root of two into two into ये हो जाएगा three hundred eighty three into three hundred eighty three. यहाँ से बाहर निकलेगा टू एक और ये निकलेगा थ्री एटी थ्री। टू से मिला करेंगे टू थ्री जा सिक्स, टू एट जा सिक्सटीन, टू थ्री जा six and seven. Seven hundred sixty six is the square root of this number and this is the toughest problem of this exercise, this question actually actually this exercise, क्योंकि इसमें इतना चेक करना है आप नहीं कर पाएंगे, बहुत कठिन हो जाएगा। चलिए खैर हम ज़्यादा बकवास नहीं करते हैं, बंद करते हैं इसको। ओके नेक्स्ट थर्टीन हो गया, fourteen, two seven two two seven twenty seven thousand two hundred twenty five. अब यहाँ लास्ट में फाइव है तो फाइव से कट जाएगा, फाइव से कटाइए, फाइव फाइव जा ट्वेंटी फाइव, टू बजे ट्वेंटी टू हो जाएगा, फाइव फोर जा ट्वेंटी, फिर टू ट्वेंटी टू हो जाएगा, फोर फाइव फोर जा ट्वेंटी, फाइव फाइव जा ट्वेंटी फाइव। ग्रेट। फिर से फाइव से कटेगा, फाइव वन जा फाइव और फोर्टी फोर मिल जाएगा तो जीरो बढ़ाना पड़ेगा, फाइव एट जा फोर्टी हो गया, फोर्टी फाइव हो जाएगा, फिर फाइव नाइन जा forty five, one zero eight nine. अब ये नाइन से कट जाएगा क्योंकि इनको ऐड करने पर एटीन आएगा और नाइन से कट जाएगा बिल्कुल ही। नाइन वन जा नाइन, एक बचा एटीन हो गया, नाइन टू जा एटीन एंड नाइन वन जा नाइन। अब ये पता है किसे कटेगा, इलेवन इलेवन जा one twenty one and eleven one जा eleven. Great. So two seven two two five square root of this much is equal to square root of, यहाँ पे कर लेंगे फाइव इंटू फाइव, नाइन को लिख लेंगे three into three into eleven into eleven, तो अब इसका जो आंसर आएगा वो आएगा पेयर में निकालेंगे हम, five into three into eleven, मतलब कि ये हो जाएगा फिफ्टीन इंटू इलेवन, मतलब हो जाएगा five six one. Okay, one hundred sixty five is the square root of this number. Great. अब चलिए सॉल्व करते हैं last one, X V three zero one three six nine six, ये भी सबसे बड़ा नंबर है। अब ध्यान दीजिए ये कटेगा किससे, देखिए नाइन्टी सिक्स है यहाँ पर, तो ये six hundred ninety six check करते हैं कि ये कटेगा नहीं एट से, तो एट एट जा सिक्सटी फोर होता है, फिफ्टी सिक्स हो जाएगा, एट सेवन जा फिफ्टी सिक्स, बिल्कुल ही ये मतलब कि एट से कैंसिल हो जाएगा, मतलब कि एट से चले जाएंगे हम यहाँ पे, तो एट थ्री जा ट्वेंटी फोर, सिक्स बचा सिक्सटी वन हो गया, एट एट जाने जाएगा, एट सेवन जा फिफ्टी सिक्स हो जाएगा, fifty six and four one five fifty three हो गया, फिफ्टी थ्री हो गया, तो एट सिक्स जा फोर्टी एट जाएगा, फोर्टी एट एंड टू और थ्री फाइव हो जाएगा, फिफ्टी सिक्स हो गया फिर से, तो एट सेवन जा फिफ्टी सिक्स, और यहाँ पे नाइन में जाएगा तो एट वन जा एट एंड एट टू जा सिक्सटीन, ग्रेट हो गया। अब यहाँ पर ले जाएंगे फिर से, तो देखिए यहाँ पे सेवन हंड्रेड ट्वेल्व क्या एट से कटेगा, तो एट एट जा सिक्सटी फोर, सिक्सटी फोर है तो six one seven seventy two eight nine जा, बिल्कुल ही, तो ये एट से कट जाएगा, तो मतलब एट से फिर से ले जाएंगे यहाँ पे। ओके, तो यहाँ पर एट से ले जाएंगे तो क्या होगा, एट फोर जा thirty two, sorry eight four जा थर्टी टू, तो बचेगा फिफ्टी सिक्स हो जाएगा, और एट सेवन जा फिफ्टी सिक्स कैंसिल हो गया, सेवन में जाएंगे, सेवन में नहीं जा पाएगा तो जीरो बढ़ाना पड़ेगा, और सेवेंटी वन में ले जाएंगे तो एट एट जा सिक्सटी फोर और सेवन बचेगा सेवेंटी टू हो जाएगा, तो एट नाइन जा सेवेंटी टू। अभी चलेगा सेवन से, सेवन सेवन जा फोर्टी, सेवन सेवन जा फोर्टी नाइन नहीं जा पाएगा, तो सेवन सिक्स जा फोर्टी टू, फाइव बचा फिफ्टी हो गया, सेवन सेवन जा फोर्टी नाइन, वन बचा एटीन हो गया, सेवन टू जा फोर्टीन और फोर बचेगा फोर्टी नाइन हो जाएगा, सेवन सेवन जा फोर्टी नाइन। अब ये सेवन से फिर से जाएगा, सेवन नाइन जा सिक्सटी थ्री होता है, फोर्टी टू हो जाएगा, सेवन सिक्स जा फोर्टी टू हो जाएगा और सेवन जा seven, nine hundred sixty one, ये जो है थर्टी वन से कटेगा, थर्टी वन थर्टी वन जा इतना हो जाएगा, थर्टी वन से फिर से जाएंगे खत्म हो जाएगा, वन हो जाएगा। मीन्स अब यहाँ पर सो हम लिख सकते हैं कि under root of Three zero one और three six nine six is equal to square root of, यहाँ पे फैक्टराइज करना पड़ेगा तो two into two into two into two into two into two, eight eight दो बार है, इंटू यहाँ पर जाएगा seven into seven into thirty one into thirty one. फिर बना लीजिए, यहाँ बना, यहाँ बना, यहाँ बना और ये बना, ये बना, मीन्स मिल जाएगा two into two into two तीन बार इंटू ये हो जाएगा सेवन इंटू थर्टी, सॉरी ये हो जाएगा थर्टी वन, टू टू जा फोर टू जा एट और एट सेवन जा fifty six into thirty one. Multiply करेंगे कितना मिलेगा, कर लेते हैं फिफ्टी सिक्स में थर्टी वन से, तो सिक्स वन जा सिक्स और फाइव वन जा फाइव और सिक्स जा एटीन हो जाएगा, तो eight eighteen and five twenty three का थ्री हो जाएगा, ट्वेंटी थ्री का थ्री हो जाएगा, टू करिए one five three fifteen and two seventeen, one seven three six. This is the square root of this number. Hope कि आपको सब सारे फैक्टराइजेशन के जो रूल्स हैं समझ में आ गया होगा। तो इसमें से सबसे कठिन जो क्वेश्चंस थे वो थे ये वाले questions twelve, thirteen and fifteen. Okay, thank you so much for watching, bye.